ओम नमः शिवाय, हरे कृष्णा। नमस्कार भक्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Great MS Voice में। हे प्रिय भक्तों, आज हम sawan maas mahatmya के अठारहवें अध्याय का श्रवण करेंगे। उसके बाद आज हम भगवान श्री कृष्ण द्वारा सुनाई गई ब्रह्म मुहूर्त से संबंधित बड़ी ही पावन कथा का रसपान करेंगे। आप सभी से विनम्र निवेदन है कि इस कथा को पूरा अवश्य सुनिएगा। तो आइए मन में गौरी पुत्र गणेश, माता पार्वती, भगवान भोलेनाथ और अपने कुलेष्ट देवी देवताओं का ध्यान करते हुए श्रावण मास महात्म्य की कथा का रसपान करते हैं। ओम नमः शिवाय। हे प्रिय भक्तों, भगवान शिव सनत कुमार से बोले, हे सनत कुमार, मैंने आपसे श्रावण मास का कुछ कुछ महात्म्य तो कह दिया है। इसके संपूर्ण महात्म्य का वर्णन सैकड़ों वर्षों में भी नहीं किया जा सकता। मेरी इस कल्याणी प्रिया सती ने दक्ष के यज्ञ में अपना शरीर दग्ध करके फिर से हिमालय की पुत्री के रूप में जन्म लिया। श्रावण मास में व्रत करने के कारण यह मुझे फिर से प्राप्त हुई, इसीलिए श्रावण मास मुझे अति प्रिय है। यह मास न अधिक शीतल होता है और न ही अधिक गर्म होता है। राजा को चाहिए कि श्रावण मास में श्रोताग्नि से निर्मित श्वेत भस्म से अपने संपूर्ण शरीर को उद्धूलित करके जल से अर्ध भस्म के द्वारा मस्तक, वक्षस्थल, नाभि, दोनों बाहु, दोनों कोहनी, दोनों कलाई, कंठ, सर और पीठ, इन बारह स्थानों में त्रिपुंड धारण करें। मांस के मंत्र से अथवा सद्योजात आदि मंत्र से अथवा षडाक्षर मंत्र ओम नमः शिवाय से भस्म के द्वारा शरीर को सुशोभित करें और शरीर में 108 रुद्राक्ष धारण करें। कंठ में 32 रुद्राक्ष, सर पर 22, दोनों कानों में 12, दोनों हाथों में 24, दोनों भुजाओं में आठ आठ, ललाट पर एक और शिखा के अग्रभाग में एक रुद्राक्ष धारण करें। इस प्रकार से करके मेरा पूजन कर पंचाक्षर मंत्र का जप करें। हे विपेंद्र, श्रावण मास में जो ऐसा करता है वह मेरा ही स्वरूप है, इसमें संदेह नहीं है। इस मास को मेरा अत्यंत प्रिय जानकर केशव की तथा मेरी पूजा करनी चाहिए। इस मास में मेरी अत्यंत प्रिय तिथि कृष्णाष्टमी पड़ती है। उस दिन भगवान श्री हरि देवकी के गर्भ से उत्पन्न हुए थे। हे सनत कुमार, यह मैंने आपको संक्षेप में बताया है। अब आप और क्या सुनना चाहते हैं? फिर सनत कुमार बोले, हे पार्वती पते, आपने श्रावण मास का जो जो कृत्य कहा, उन्हें सुनकर आनंद सागर में निमग्न रहने के कारण और उनका वर्णन विस्तृत होने के कारण व्यवस्थित रूप से स्मृति नहीं बन पाई। इसीलिए हे नाथ, आप क्रम से सभी को यथार्थ रूप से बताइए। सावधानी से सुनकर मैं भक्ति पूर्वक उन्हें धारण करूँगा। भगवान शिव बोले, हे सनत कुमार, श्रावण मास के शुभ अनुक्रमणिका को आप सावधान होकर सुनिए। सर्वप्रथम शौनक का प्रश्न, उसके बाद सूत जी का उत्तर, श्रोता के गुण, आपके प्रश्न, श्रावण की व्युत्पत्ति, उसकी स्तुति, फिर से हे मुनि आपका विस्तृत प्रश्न, इसके बाद नाम कथन सहित आपके द्वारा की गई मेरी स्तुति, फिर क्रम से उद्देश्य पूर्वक मेरा उत्तर, फिर आपका विशेष प्रश्न, उसके बाद नक्त व्रत की विधि, रुद्राभिषेक कथन, इसके बाद लक्ष्य पूजा विधि, दीपदान, फिर किसी प्रिय वस्तु का परित्याग, फिर रुद्राभिषेक करने तथा पंचामृत ग्रहण करने से प्राप्त होने वाला फल, इसके बाद पृथ्वी पर शयन करने तथा मौन व्रत धारण करने का फल, उसके बाद मासोपवास में धारणा पारणा की विधि, इसके बाद सोमाख्यान में लक्ष्य रुद्रवर्ती विधि, फिर से कोटि लिंग विधान, इसके बाद अनौदन नामक व्रत कहा गया है। इसी व्रत में हविष्यान ग्रहण, पत्तल पर भोजन करना, शाक त्याग, भूमि पर शयन, प्रातः स्नान और दम तथा शम का वर्णन, उसके बाद स्फटिक आदि लिंगों में पूजा, जप का फल, उसके बाद प्रदक्षिणा, नमस्कार, वेद परायण, पुरुष सूक्त की विधि, उसके बाद ग्रह यज्ञ की विधि, रवि, सोम, मंगल के व्रत का विस्तार पूर्वक वर्णन, फिर से बुध गुरु का व्रत, इसके बाद शुक्रवार के दिन जीवंतिका का व्रत, फिर से शनिवार को नृसिंह, शनि, वायुदेव और अश्वत्थ का पूजन, ये सब कहे गए हैं। उसके बाद रोटक व्रत का महात्म्य, औदुम्बर व्रत, सुवर्ण गौरी व्रत, दुर्वा गणपति व्रत, पंचमी तिथि में नाग व्रत, षष्ठी तिथि में सुबोधन व्रत, इसके बाद शीतला सप्तमी नामक व्रत, देवी का पवित्रारोपण, इसके बाद दुर्गा कुमारी की पूजा, आशा व्रत, उसके बाद दोनों एकादशियों का व्रत, फिर से श्री हरि का पवित्रारोपण, फिर त्रयोदशी तिथि को कामदेव की पूजा, उसके बाद शिव जी का पवित्र धारण, फिर उपाकर्म उत्सर्जन तथा श्रवणाकर्म, इसका वर्णन किया गया है।
हे प्रिय भक्तों, इसके बाद भगवान शिव बोले, सर्प बलि, हयग्रीव, जन्मोत्सव, सभादीप, रक्षाबंधन, संकट नाशन व्रत, कृष्ण जन्माष्टमी व्रत तथा उसकी कथा, पिठोर नामक व्रत, पोला नामक वृष व्रत, कुश ग्रहण, नदियों का रजोधर्म, सिंह संक्रमण में गो प्रसव होने पर उसकी शांति, कर्क सिंह संक्रमण काल में तथा श्रावण मास में दान, स्नान, महात्म्य, महात्म्य श्रवण, उसके बाद वाचक पूजा, इसके बाद अगस्त्य अर्घ विधि, फिर कर्मों तथा व्रतों के काल का निर्णय बताया गया है। जो श्रावण मास महात्म्य का पाठ करता है अथवा उसका श्रवण करता है, वह इस मास में किए गए व्रतों का फल प्राप्त करता है। हे सनत कुमार, आप इस शुभ अनुक्रम को अपने हृदय में धारण कीजिए। जो इस अध्याय को तथा श्रावण मास के महात्म्य को सुनता है, वह उस फल को प्राप्त करता है जो फल सभी व्रतों का होता है। अधिक कहने से क्या लाभ है? श्रावण मास में जो विधान किया गया है उनमें से किसी एक व्रत का भी करने वाला मुझे अति प्रिय है। फिर सूत जी बोले, हे शौनक, शिव जी के अमृतमय इस उत्तम वचन का अपने कर्ण पोट से पान करके सनत कुमार आनंदित हुए और कृतकृत्य हो गए। श्रावण मास की स्तुति करते हुए तथा हृदय में शिव जी का स्मरण करते हुए वे देव ऋषि श्रेष्ठ सनत कुमार शंकर जी से आज्ञा लेकर चले गए। जिस किसी के समक्ष इस अत्यंत श्रेष्ठ रहस्य को प्रकाशित नहीं करना चाहिए। हे प्रभु, आपकी योग्यता देखकर ही मैंने इसे आपसे कहा है। ओम नमः शिवाय। हे प्रिय भक्तों, तो इसी के साथ ये महात्म्य कथा यहीं पर समाप्त होती है। इससे आगे का वर्णन आप अगले अध्याय में सुनेंगे। हे प्रिय भक्तों, महापुरुष क्यों कहते थे कि जो जागत है वह पावत है और जो सोवत है वह खोवत है। हम अक्सर अपने परिवार के बुजुर्ग लोगों से सुनते हुए आ रहे हैं कि सुबह जल्दी उठना चाहिए। वे हमें सुबह उठने के हजार फायदे गिनाते हैं। दरअसल हमारे परिवार के लोग सुबह जल्दी उठने को लेकर जो भी बातें बताते हैं उनके पीछे बहुत बड़ी आध्यात्मिक बातें छिपी हुई हैं। इतना ही नहीं, सुबह जागने को विज्ञान भी कहता है। सुबह के समय का जो मुहूर्त होता है उसे ब्रह्म मुहूर्त के नाम से जाना जाता है। जो सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठता है उस व्यक्ति के साथ सब कुछ बहुत ही सकारात्मक रूप से सक्रिय होता है। प्रतिदिन सुबह के समय पर जो भी प्रार्थना या ध्यान किया जाता है उससे सकारात्मकता और सफलता मिलती है।
हे प्रिय भक्तों, इस पर एक कथा व्याप्त है। इस कथा में सिर्फ ब्रह्म मुहूर्त के रहस्य के साथ साथ एक ऐसी ध्यान की विधि बताएंगे जिसे अगर कोई 21 दिन अपनाता है तो वह अपने सपनों को साकार कर सकता है। उसे ब्रह्मांड की शक्तियों की विशेष मदद मिलने लगती है। इसके साथ ही वह व्यक्ति अपने मन को स्थिर और बुद्धिमान बना लेता है। हे प्रिय भक्तों, तो आइए मैं आपको वह कथा सुनाती हूँ। एक समय की बात है, नारद जी जब आकाश मार्ग से होते हुए जा रहे थे तभी रास्ते में उनको इंद्र देवता मिले। वह नारद जी से पूछने लगे, हे नारद जी, मैंने देखा है कि प्रत्येक इंसान जो सुबह के समय ब्रह्म मुहूर्त पर उठते हैं वह बहुत सुखी रहते हैं, ऐसा क्यों है? अब नारद जी को इस बात का ज्ञान नहीं था, तो उन्होंने कहा कि हे इंद्रदेव, मैं आपके प्रश्नों का उत्तर कल दूंगा। और वे वहां से सीधा पहुंचे भगवान श्री कृष्ण की नगरी वृंदावन। और वहां पहुंचकर उन्होंने देखा कि भगवान श्री कृष्ण एक पेड़ के पास खड़े होकर बांसुरी बजा रहे थे। जैसे ही नारद जी श्री कृष्ण के पास पहुंचे, श्री कृष्ण ने बांसुरी बजाना बंद कर दिया और नारद जी से बोले, हे नारद जी, आप बड़े चिंतित दिखाई पड़ रहे हैं, आपको किस बात की चिंता है? तब देव ऋषि नारद जी बोले, हे भगवान, आज मैं आकाश मार्ग से होता हुआ वैकुंठ लोक की तरफ जा रहा था, तब रास्ते में मुझे देवराज इंद्र मिले। उन्होंने मुझसे पूछा कि नारद जी, जो लोग सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठते हैं वह सभी इतने खुश क्यों रहते हैं? हे भगवान, मैं इसी प्रश्न का उत्तर आपके पास जानने के लिए आया हूँ। तब भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हे नारद जी, वाकई में इंद्रदेव ने आपसे यह प्रश्न पूछकर समस्त मानव जाति का कल्याण किया है। आज कलयुग के मानव के लिए यह प्रश्न इतना महत्वपूर्ण है कि जैसे उसके शरीर में बसी हुई उसकी जान होती है। देव ऋषि नारद जी, मैं आपको इस प्रश्न का उत्तर एक कथा के माध्यम से बताऊंगा। कृपया करके आप इस कथा को अंत तक जरूर सुनिएगा और जो भी मनुष्य इस कथा को पूरा सुन लेगा वह कभी भी इस अवसर को अपने हाथ से नहीं जाने देगा। ब्रह्म मुहूर्त का रहस्य जानकर पूर्ण जीवन बदल जाएगा। हे प्रिय भक्तों, तब देव ऋषि नारद जी बोले, हे भगवान, आप कहिए तो सही, मैं इस कथा को पूरा सुनूंगा और समस्त लोक जगत में भी विख्यात करूंगा। तभी भगवान श्री कृष्ण कथा को सुनाना प्रारंभ करते हैं।
एक समय की बात है, एक नगर में एक लड़का रहता था। वह लड़का अच्छा था, लेकिन उसकी एक खराब आदत थी। वह देर तक सोता रहता था। सुबह उसे जगाने के लिए लाखों प्रयास किए गए थे, किंतु सबने हार मान ली थी। वह लड़का कभी नौ बजे से पहले नहीं उठता था। जब वह बालक था, तब परिवार वालों ने सोचा कि जब यह बड़ा हो जाएगा तो इसकी आदत में खुद ही सुधार आ जाएगा। किंतु हे प्रिय भक्तों, वह लड़का जैसे जैसे बड़ा होता गया, उसकी यह आदत और भी ज़्यादा गहरी होती चली गई। दुनिया इधर से उधर हो सकती थी, लेकिन वह लड़का कभी भी जल्दी नहीं उठ पाता था। उसके पिता उसकी इसी आदत से बहुत ज़्यादा परेशान रहने लगे। उस लड़की को ढेरों नकारात्मक शक्तियों ने घेर लिया था। वह सभी को पलट कर जवाब दे देता था। दिन भर उदास रहता था। इसका असर उसके स्वास्थ्य पर भी पड़ रहा था। जब उस लड़के को यह पता लगा कि उसके सारे मित्र सफलता को प्राप्त कर चुके हैं, तो वह और भी ज़्यादा दुखी हो गया और ईश्वर को कोसने लगा। वह बार बार कहता था कि मेरी तो किस्मत ही खराब है। किंतु उसके पिता अच्छी तरह से जानते थे कि उस लड़के के असफल होने के पीछे क्या कारण है। हे प्रिय भक्तों, आगे श्री भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि हे नारद जी, एक दिन की बात है, उसके पिता को किसी संन्यासी के बारे में पता चला तो वे तुरंत ही अपने बेटे की समस्या को लेकर उन संन्यासी के पास जा पहुँचे। पिता ने उस संन्यासी को बड़े ही विस्तार से अपने बेटे की सभी आदतों के बारे में बता दिया। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि हे नारद जी, संन्यासी ने कहा कि कल आप अपने बेटे को इस आश्रम में आने को कहिए। पिता घर की ओर चले गए। उन्हें पता था कि अगर वह सीधे तरीके से बेटे से संन्यासी को मिलने के लिए कहेंगे तो वह तो कभी भी तैयार नहीं होगा। उन्होंने बेटे को अपने पास बुलाया और कहा, तुम्हारे सारे मित्र जीवन में सफलता प्राप्त कर चुके हैं, क्या तुम सफल नहीं होना चाहते हो? अपने पिता की बातों को सुनकर लड़के ने उत्तर दिया कि ज़रूर पिताजी, किंतु जब भी मैं अपने मित्रों से उनकी सफलता का रहस्य पूछता हूँ तब वे मुझे कुछ भी नहीं बताते। तब उसके पिता ने अपने बेटे से कहा कि मुझे इसका रहस्य पता चल गया है कि वह सभी क्यों सफल होते जा रहे हैं।
लड़के ने बड़ी ही उत्सुकता से पूछा, क्या पता चला है? पिताजी, कृपया करके आप मुझे बताइए। फिर पिताजी ने कहा कि कल सुबह तुम्हें एक संन्यासी के आश्रम में जाकर उनसे मिलना है। यदि तुम वहाँ पर समय से पहुँच गए तो वह संन्यासी तुम्हें ऐसा मंत्र बताएँगे जिससे तुम सफल हो जाओगे। किंतु समस्या एक ही है। लड़के ने पूछा, क्या समस्या है पिताजी? फिर पिता ने कहा कि जब तक तुम सोकर उठोगे तब तक तो संन्यासी से मिलने का समय समाप्त हो जाएगा। हे प्रिय भक्तों, भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि हे नारद, लड़के ने कहा कि पिताजी मैं कल पूरी रात जागता रहूँगा और सुबह संन्यासी से मिलकर आऊँगा। फिर उसके पिता ने कहा कि ठीक है पुत्र, सदैव उन संन्यासी की आज्ञा को मानना। पिता की बातों को सुनकर वह लड़का बहुत अधिक उत्सुक हुआ। जीवन में पहली बार उसने रात्रि जागरण किया, किंतु थोड़े ही समय में उसे नींद आ गई और वह फिर से सो गया। अगली सुबह जब वह उठा तो उससे पता लगा कि संन्यासी से मिलने का समय तो समाप्त हो चुका है। उसके पिता ने लड़के की ओर देखा और कहा कि तुम जीवन में कभी भी सफल नहीं हो पाओगे, जाओ जाकर सो जाओ। पिता की यह बात सुनकर लड़के को बहुत दुख हुआ। उसने मन ही मन स्वयं को चुनौती दी कि कल सुबह वह संन्यासी से मिलने तो अवश्य ही जाएगा। उसने अपने हाथ में एक छोटा सा एक घाव बना दिया। दर्द के कारण उस लड़के को रात भर नींद नहीं आई। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि हे नारद जी, यह ऐसा पहला अवसर था जब उसने अपने जीवन में पहली बार सूर्य उदय देखा था। वह तुरंत ही तैयार होकर संन्यासी से मिलने के लिए चला गया। आज उसका अनुभव कुछ अलग था। वह बेहद शांत महसूस कर रहा था और चलते चलते वह लड़का जैसे ही संन्यासी के आश्रम में पहुँचा, वहाँ पर उसने देखा कि संन्यासी और उनके सभी शिष्य ध्यान लगाकर बैठे हुए हैं। जब ध्यान का समय समाप्त हुआ तब लड़का उन संन्यासी के पास पहुँचा और उन्हें प्रणाम करते हुए बोला कि आपके पास कोई ऐसा मंत्र है जिससे मैं सफल हो सकता हूँ, कृपया करके मुझे वह मंत्र बताइए। मैं भी अपने मित्रों के समान सफल होना चाहता हूँ और अच्छा जीवन जीना चाहता हूँ।
फिर भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि हे नारद जी, संन्यासी महाराज उसकी बातों को सुनकर मुस्कुराए और बोले कि अच्छा, तो तुम वही बालक हो, तुम्हारे पिता मुझसे मिलने आए थे और उन्होंने तुम्हारे विषय में मुझे सब कुछ बताया। मैं तुम्हें वह मंत्र अवश्य बता देता, किंतु अब लड़के ने जैसे ही किंतु शब्द सुना, लड़का घबरा गया। उसने पूछा, किंतु क्या गुरुदेव? तब संन्यासी बोले, मैं तुम्हें वह मंत्र अवश्य बताऊंगा, किंतु अगले 21 दिनों तक तुम्हें मेरी आज्ञा माननी होगी। मैं तुम्हें वह मंत्र 21 दिनों के बाद बताऊंगा। तब तक मैं तुमसे जो भी कार्य कहूंगा तुम्हें वह करना ही होगा। यदि तुम असफल हुए या कार्य के बीच से तुम्हारा संकल्प टूट गया, तब उस मंत्र का असर नहीं होगा। दृढ़ निश्चय के साथ उस लड़के ने कहा कि मुझे आपकी सारी आज्ञा स्वीकार है। मैं अगले 21 दिनों के लिए आपका दास हूँ। आप जो भी कहेंगे मैं वही करूंगा। मुझे केवल और केवल उस मंत्र के बारे में जानना है। फिर संन्यासी ने कहा कि ठीक है, कल से तुम्हारा कार्य शुरू होगा, तुम इसी आश्रम में निवास करोगे। फिर वह लड़का आश्रम में निवास करने के लिए तैयार हो गया। संन्यासी ने कहा कि यहाँ रहते हुए तुम्हें ब्रह्म मुहूर्त में उठना होगा और दूसरे शिष्यों की तरह ध्यान और तप करना होगा। साथ ही साथ आश्रम के कार्यों में भी सहायता करनी होगी। ध्यान रहे, यह संकल्प टूटना नहीं चाहिए। हे प्रिय भक्तों, अब लड़का संन्यासी की बातों से सहमत हो गया। अगले दिन से उसके कार्य के दिन की शुरुआत हुई। इस बार लड़का इतना दृढ़ निश्चय करके आया था, किंतु एक सप्ताह बीतने के बाद ही उसका संकल्प टूट गया और वह आठवें दिन देर तक सोता रहा। जब वह जागा तो उसने कहा कि मुझसे कितनी बड़ी भूल हो गई है। वह रोते रोते संन्यासी के पास पहुंचा और कहा कि हे गुरुदेव, मेरा संकल्प टूट गया है, अब मैं जीवन में कभी भी सफल नहीं हो पाऊंगा। बौद्ध संन्यासी ने उसे समझाते हुए कहा कि एक बार फिर से शुरुआत करो, फिर से संकल्प करो। लड़के ने संन्यासी से प्रश्न किया कि सुबह उठना इतना आवश्यक क्यों होता है गुरुदेव, और यहाँ पर सभी लोग इतनी जल्दी क्यों उठ जाते हैं? तब संन्यासी ने लड़के को समझाते हुए कहा कि सुबह यानी ब्रह्म मुहूर्त में उठने के पीछे बहुत बड़ा विज्ञान छिपा हुआ है। लड़के ने कहा कि कृपया करके मुझे वह विधान बताने की कृपा करें।
संन्यासी ने कहा कि रात्रि को चार पहर में बांटा गया है। पहला रुद्र काल, जिसका समय शाम छह बजे से लेकर नौ बजे तक होता है। दूसरा राक्षस काल, जिसका समय नौ बजे से बारह बजे तक होता है। तीसरा गंधर्व काल, जिसका समय रात्रि बारह बजे से तीन बजे तक होता है। और सबसे अंत में जो पहर आता है, उसे मनोहर काल कहते हैं। इस समय को ब्रह्म मुहूर्त या अमृत बेला के नाम से भी जाना जाता है। इसका समय तीन बजे से छह बजे तक होता है। यह वह समय होता है जब पूरे संसार की नकारात्मक शक्तियां निष्क्रिय अवस्था में होती हैं और सकारात्मक शक्तियां सक्रिय होती हैं। ब्रह्म अर्थात देव मुहूर्त अर्थात समय। ब्रह्म मुहूर्त का अर्थ देवों का समय होता है। हे प्रिय भक्तों, वह संन्यासी आगे कहते हैं, इस समय देव धरती पर विचरण कर रहे होते हैं और जागृत मनुष्य पर उनका बड़ा ही सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। ब्रह्म मुहूर्त ऐसा समय होता है जिसमें मनुष्य का मस्तिष्क बिल्कुल खाली होता है। इसमें किसी प्रकार के कोई विचार नहीं होते हैं। और जब इस समय व्यक्ति अपनी पुस्तक खोलकर पाठ का अध्ययन करते हैं तो उन्हें सब कुछ जल्दी जल्दी याद भी होता है और यह लंबे समय तक याद रहता है। यह ऐसा समय है जिसमें हम ज्ञान को समझने का प्रयास करते हैं। इसी कारण और आश्रम के सभी शिष्य और संसार में बहुत से ज्ञानी लोग ब्रह्म मुहूर्त में ही उठ जाते हैं। प्राचीन काल में रोशनी का कोई स्तोत्र न होने के कारण लोग अपने दिन का समापन सूर्यास्त के साथ और आरंभ सूर्योदय के साथ करते हैं। यह एक तरीका है जिससे मानव जीवन प्रकृति के साथ तालमेल बनाकर चलता है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि हे नारद जी, उस लड़के ने कहा कि ठीक है, मैं कल से अपना संकल्प फिर से शुरू करता हूँ, किंतु ब्रह्म मुहूर्त में उठकर मुझे क्या क्या करना चाहिए? तब उस संन्यासी ने कहा कि ठीक है पुत्र, मैं तुम्हें बताता हूँ कि ब्रह्म मुहूर्त में क्या और कैसे करना चाहिए। सबसे पहले उठकर धरती पर पांव रखने से पहले धरती माता को प्रणाम कर लेना चाहिए। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि हे नारद, वह संन्यासी आगे कहते हैं कि अपनी हथेलियों की ओर देखो और ईश्वर को धन्यवाद दो कि उन्होंने तुम्हें आज का सूर्य उदय देखने का अवसर दिया। इसके बाद नित्य कर्म और स्नान करने से शरीर ही नहीं बल्कि मन की शुद्धता भी बढ़ती है।
स्नान करने के बाद ध्यान की प्रक्रिया होती है। ब्रह्म मुहूर्त की ध्यान प्रक्रिया की अवधि 21 दिन तक होती है। इस अवधि का उपयोग तब किया जाता है जब आप अपनी कोई मनोकामना की पूर्ति चाहते हैं। यह ऐसा समय होता है जब व्यक्ति अपनी आज्ञा चक्र को सक्रिय करने का काम करते हैं। वह संन्यासी आगे कहते हैं कि आज्ञा चक्र दोनों भवों के बीच में होता है। यह संकल्प का स्थान भी कहा जाता है। अगर इस चक्र पर केंद्रित किया जाए और अपनी मनोकामना को बार बार दोहराया जाए तो मात्र 21 दिनों के भीतर वह पूर्ण हो जाती है। अगर आपके मन में कोई अधूरी मनोकामना है और आप उसे पूरा करना चाहते हैं, तब सबसे पहले उस मनोकामना का स्पष्टीकरण कर लें। आपको क्या करना चाहिए यह निर्णय अवश्य कर लें। इसके बाद ध्यान की विधि को शुरू करें। ब्रह्म मुहूर्त में स्नान के बाद एक ऐसा स्थान चुनें जहां पर वायु का प्रवेश हो। ध्यान में शुद्ध प्राण वायु का होना आवश्यक होता है। ज्ञान की मुद्रा में रीढ़ की हड्डी सीधी होनी चाहिए, साथ ही गर्दन भी सीधी होनी चाहिए। सुखासन की अवस्था में दोनों हाथों को घुटनों पर रखकर आंखें बंद करके बैठ जाएं। हाथ की मुट्ठी को बंद कर लें और दो तीन मिनट तक बिल्कुल शांत हो जाएं। जब आपका शरीर स्थिर हो जाए और श्वास भी शांत हो जाए, तब उसके बाद अपना सारा ध्यान आज्ञा चक्र पर लगाएं। इस दौरान लंबी गहरी सांस लें और सांस को रोक कर रखें। इस समय आप अपनी इच्छा को मन ही मन दोहराएं। अपनी मन की आंखों से इष्ट देव और देवी देवताओं, गुरुओं का चिंतन करें। इसके बाद सन्यासी ने कहा कि जब सांस को रोकना कठिन हो जाए तब धीरे धीरे सांस को बाहर की ओर छोड़ें। सांसों को नाक से भरें और मुख से छोड़ें। इस प्रक्रिया को तीन चार बार प्रतिदिन दोहराना चाहिए। ऐसा प्रतिदिन करने से आपकी जो मनोकामना है वह अवचेतन मन तक अवश्य पहुंच जाएगी और इच्छा पूर्ति जल्दी होगी। आज्ञा चक्र सक्रिय होता है और हमारी आज्ञा को पूरा करता है। सांस को रोक कर रखने के दौरान शरीर में आपातकाल स्थिति हो जाती है, जिससे कि आप बेकार की बातें सोचने और विचार करने से बचते हैं। इससे मन की एकाग्रता बढ़ती है तथा इच्छाएं अवचेतना पहुंचाती हैं। ब्रह्म मुहूर्त के समय पर ईश्वर की विशेष कृपा होती है और कोई भी व्यक्ति जब अपनी मनोकामना को इस समय दोहराता है तो उसकी इच्छा जल्द से जल्द पूरी होती है।
इस प्रकार संन्यासी ने उस लड़के को ब्रह्म मुहूर्त का महत्व बताया। अगले 21 दिनों तक उस लड़के ने बड़े ही मन के साथ इस प्रक्रिया को अपनाया। अब वह बहुत ही ज़्यादा अनुशासित और शांत स्वभाव का व्यक्ति बन चुका था। उस लड़के ने जैसे ही अपना संकल्प पूरा कर लिया, उसके पश्चात वह व्यक्ति बड़े ही प्रसन्न भाव से संन्यासी के पास पहुँचा और कहा कि हे गुरुदेव, मैंने 21 दिनों का संकल्प पूरा कर लिया है। अब कृपया करके मुझे सफल होने का मंत्र बताइए। तब उस संन्यासी ने मुस्कुराते हुए कहा कि पिछले 21 दिनों से जो अभ्यास तुम प्रतिदिन करते हुए आ रहे हो, वही तुम्हारी सफलता का मंत्र है। जो व्यक्ति ब्रह्म मुहूर्त में उठकर ध्यान प्रक्रिया को सही से करते हैं, वह जीवन में कभी भी असफल नहीं हो सकते। तुम्हें ब्रह्म मुहूर्त का रहस्य पता चल चुका है। अब इसे जीवन पर्यंत करो। तुम्हें जीवन के लक्ष्य और सफलता दोनों प्राप्त होंगे। उस व्यक्ति ने संन्यासी को धन्यवाद दिया और ब्रह्म मुहूर्त के नियमों का पालन जीवन पर्यंत तक करने का वादा भी किया है। हे प्रिय भक्तों, अब भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हे नारद जी, अब तो आपको पता चल गया होगा कि ब्रह्म मुहूर्त क्या होता है। तब नारद जी बोले कि हे प्रभु, अब मुझे ब्रह्म मुहूर्त का संपूर्ण ज्ञान हो गया है। इतना कहकर नारद जी ने भगवान श्री कृष्ण को धन्यवाद दिया और इंद्र देव के पास जाकर उन्हें ब्रह्म ज्ञान का संपूर्ण ज्ञान दिया। हे प्रिय भक्तों, आप सभी भी अगर अपने जीवन में हमारी प्राचीन परंपरा को अपनाओगे तो निश्चय ही आपके जीवन में बहुत ही जल्द सब कुछ बदल जाएगा। ओम नमः शिवाय।